अलो एव्रिवन कैसे हैं आप सब मैं हूँ आपका अपना निजित सलाकार अमित्राश शर्मा और आप देख रहे हैं यूदरियल आज की वीडियो में हम सुकन्या स्मृद्धी योजना की बात कर रहे हैं देखिए सुकन्या स्मिध्धी योजना को ही सुकन्या स्मिध्धी अकाउंट कहा जाता है क्योंकि अलग से इसमें आपको एक पास्वुक मिल जाती है अब इस वीडियो में क्या क्या इंफोर्मेशन आपको मिलने वाली है उसका मैं छोटा सा सम्बली दे देता हूं हम समझेंगे कि कौन सुकन्या स्मिध्धी योजना का फैदा ले सकता है कौन नहीं एक साथ कितने अकाउंट ओपन किये जा सकते है सुकन्या स्मिध्धी के विड्रॉल डिपोजिट को लेके लिमिट क्या है कब तक हमें deposit करना है कब तक नहीं ये भी समझेंगे ये भी समझेंगे कि account transfer हो सकता है या नहीं, that case में क्या होगा documentation क्या रहेंगे और illustration भी हम इसका देखेंगे तो हम बिना समय गवाई सबसे पहले बात करते ही कौन इसका फैदा ले सकता है कोई भी भारती है मतलब कोई भी भारती है जिनके घर में एक बच्ची हो बेबी चाइल्ड हो जिसे हम female चाइल्ड भी कहते हैं तो उस female चाइल्ड के guardians या parents मतलब माता पिता या उसके अभी भावक सुकन्या समिध्धी account open कर सकते हैं दो किये जा सकते हैं अगर अलग-अलग बच्चीया है तो बट किसी के घर में ऐसा हुआ है कि एक बच्ची हो गई और उसके बाद में दूसरा जब delivery हुई तो वो twins निकले मतलब जुड़वा बच्चीया निकली और 21 साल जब हो जाएंगे complete तो आपको maturity मिल जाएगी minimum मतलब कम से कम 2500 रुपे आप pay करेंगे अधिक से अधिक आप 1500 रुपे तक इसमें pay कर सकते हैं हर साल तो देखिए minimum और maximum में अंतर है तो अलग amount आप pay करना चाहे तो वो भी आप pay कर सकते हैं पूछा था कि अलग-अलग amount pay कर सकते हैं नहीं आप करना चाहो तो कर सकते हो अब आती है withdrawal को लेके limit की सबसे पहली condition है कि उमर 18 साल की होगी तब ही आप partial withdrawal इसमें कर पाएंगे higher study के लिए आप कर सकते हैं उसके लिए आपको admission और जो fee से संबंदी जो evidence होंगे वो आपको देने होंगे document submit करने होंगे या फिर बच्ची की साधी हो रही हो तब आप ऐसा कर सकते हैं और अब तो आपको पता है कि कानूनर 21 साल की उमर कर दी गई है शाधी की और ऐसे में आप account balance का 50% तक ही आप withdrawal कर पाएंगे ठीक है जी अब बात आते हैं कि transfer हो सकता है या नहीं क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जिनका residence जो है change होता रहता है उनकी job की वज़े से पूरी तरीके से shifting होती है तो इस case में कोई charge नहीं लगेगा all over the India आपका account transfer हो जाएगा लेकिन किसी और reason से आप transfer कराते हैं अब बात कर लेते हैं death case की अगर parents या guardians में से किसी की death हो रही है और बच्ची की उमर 18 साल की हो चुकी है मतलब बच्ची अब adult है बच्ची नहीं रही है तो इस case में बच्ची अगर चाहे तो account को continue रख सकती है ठीक है जी क्योंकि वैसे भी जब बच्ची 18 साल की हो जाती है तो माता पिता का कोई अधिकार रहता नहीं है सुकर्णिया समिद्धी account पे सब कुछ बच्ची के under control आ जाता है बट अगर बच्ची वो वैस्क नहीं हुई है और मालो bank में किसी ने सुकर्णिया समिद्धी account ओपन किया था तो बच्ची के साथ में कोई नो कोई जाएगा bank में और बताएगा भई माता पिताते अब नहीं रहे हैं और वो documentation जो होगा formality complete करेंगे जैसे death certificate वगएरा अगर और कोई document मांगे might be तो आपको देना होगा ठीक है जी तब आपको ये पैसा आपके account में मिल जाएगा अब आप कहाँ open कर सकते हैं इसको post office में open कर सकते हैं आप bank में open कर सकते हैं ठीक है आपको birth certificate देना होगा ID proof देना होगा और address proof देना होगा ये document की requirement होगी हो सकता है पासपर साइथ photo की भी demand कर ली जाए अब बात आती है illustration की मतलब उधारन मालो बच्ची की उमर एक साल की है सालाना 50,000 रुपे पे किया जा रहा है 15 साल तक हम पे कर रहे हैं 21 साल पे हमें maturity मिलेगी तो total 15 साल में 50,000 के साब से 7,500,000 रुपे यहाँ पे हो जाएंगे maturity पे 21,97,690 रुपे approximately मिल जाएंगे क्यों क्योंकि 7.6 प्रतिशत का rate of return आपको मिलेगा जो कि compounding होगा ठीक है जी अब rate of return को लेके इसकी history भी थोड़ा सा आपको बताएता हूँ 2016 में 8.5 प्रतिशत था rate of interest ठीक है और 2018 में 30 जून में यह 8.1 प्रतिशत हो गया और अप्रेल 2020 में 7.6 प्रतिशत हो गया और अभी भी अगर आप चेक करेंगे जो भी इस तरीके की government sovereign scheme है उनमें अभी भी इसका जो return है वो जादा है बच्ची की उमर 0 से लेके 10 साल के बीच में होगी तब ही आप सुकन्या स्मिद्धी अकाउंट open कर सकते हैं अब बात रहते हैं कि सारी information हम कहां से cross check करें आप बहुत से लोग होते confusion रहता है फिर भी तो देखिए यह link है ना यह NSI National Saving Institute का ठीक है इसका link मैंने description में दिया है वहाँ पर जब आप click करेंगे तो यह interface आपके सामने आ जाएगा और सुकन्या इसमिद्धी account scheme का पूरा information आपको वहाँ पर मिल जाएगा कौन सा form है form की detail भी यहाँ पर मिल जाएगी link वहाँ पर attest है आपने हमसे कहा कि हम इसकी information आपके साथ share करें उसके लिए हम आपके आभारी हैं इसी तरीके से बस अपना प्यार देते रहें comment section में बताते रहें और वीडियो को like करके उस साथ जरूर बढ़ता है और दूसरे के साथ share कर लीजिए अगर आपको information सही लगी है तो थैंक यू सो मच